पैसला आना है लेकिन यहाँ पर और आपको बता दें कि A.S.I. का सर्वे होगा ये इस वक्त की सबसे बड़ी कबर है क्योंकि हिंदू पक्ष ने लगतार ये दलीज दी थी कि सच्छ सामने आएगा दूद का दूद पानी का पानी होगा अगर A.S.I. का सर्वे होगा इस वक् का सर्वे किया जाए दिस्टिट कोड का फैसला ततकाल प्रभाव से प्रभावी हो चुका है ये भी आदेश में हुआ और सिविल सूट जल्दी से जल्दी डिसाइड किया जाए इसमें कोई एडजेन्मेंट ना हो ये भी कोड ने आदेश पर देश कोई समय सीमा नहीं किया है आज से डिस्टिट कोड का ओरडर प्रभावी होगा कोई विश्याइश टिपड़ी करी जो हाइड किजित अब कि तर्फ हुआ कि वह सकता है और जैसे आज मुस्लिमफोच का बराबर आर्गुमेंट था कि एस साइट को भी कोड ने खारिश किया और हमारे जितने तर्क थे इंटेंशन थे शारे आर्गुमेंट्स को कोट ने इन टोटो माना है और का एसाई सर्वे से किसी को कोई नुकसान नहीं होने वाले है आज से शुरू हो सकता है क्योंकि आज से डिस्टिट कोट का ओर्डर प्रभावी है देखे एसाई ने अपने एफिडेविट में क्लियर किया है कि जो क्योंकि जो अंजुमन इंतजामिय का केस था कि एसाई सर्वे से स्ट्रक्चर डैमेज हो जाएगा उस सारे अर्गुमेंट को कोट ने सिरे से रिजेट कर दिया है और कोट ने उनकी जो पेटिशन ती 227 की उसको रिजेट कर दिये तो आज का इंपैक्ट यह है कि एसाई सर्वे ततकाल प्रभाव से चालू हो से बिलकुल आगे के लिए मार प्रसेस्ट हो गया है क्योंकि अंजुमन कोट का फैसला था उसको ततकाल प्रभाव से प्रभावी कर दिया जितने भी जितने भी इंट्रिम ओडर थे स्टे के सारे इस्टे ओडर विकेट कर दिया नहीं एसाई ने एफिडेविट दिया था क्लियर टमस में कि बिना छती पहुचाई हुए हम सर्वे करेंगे तो आदमी किसी पक्षकार को कोट जाने से नहीं रुख सकता यह उनका राइट है वो सुप्रीम कोट जा हम भी सुप्रीम कोट में मौझूद रहेंगे पर जो इलाबाद हाई कोड का आज फैसला आया है इसमें बहुत क्लियर टमस में कह दिया है कि स्ट्रक्चर को कोई डै होगा वो एसाई भी कह चुकी है और इलाबाद हाई कोड ने आज उसको खारिज कर दिया है कि आर्केलोजिकल सर्वे औफ इंडिया द्वारा सर्वेक्षन शुरू होना चाहिए और डिस्टिट कोड का जो फैसला है वो ततकाल प्रभाव से प्रभावी हो चुकी कोड ने उसको डिस्टिट किया और हमारे पूरे आर्गुमेंट को कोड ने मान लिया है जो हमारा पूरा आर्गुमेंट था कि बिना डैमेज किये सर्वे किया जाएगा ASI ने भी ऐफिडेविट फाइल किया था तो कोड नहीं का ASI के ऐफिडेविट को उसको डिस्बिलीव करने का कोई मतलब नहीं बनता है और ASI ने जो ऐफिडेविट फाइल किया उसके टर्मस में सर्वे हो मुझे लगता है शर्वे शुरू होना चाहिए और जो भी बात है सच या जूट जो भी है वो कोड के सामने आना चाहिए Session Code का ओर इन टोटो अफोल कर दिया है और यह भी लिखा है कि Session Code का ओर तदकाल प्रभाव से प्रभावी है मेरे साथ है